Bihar में शराबबंदी पर विपक्ष लगातार हमलावर है। हमारे साथ मौजूद हैं Lalit Yadav जी, जो कि Bihar सरकार में पीएचडी मिनिस्टर हैं। ललित जी, जब आप लोग विपक्ष में थे तो Nitish kumar पर लगातार हमला करते थे आप, tejashwi yadav सब, कि Bihar में होम डिलीवरी है, Bihar में जहरीली शराब का प्रचलन है, इसका रिव्यू होना चाहिए। अब इस जहरीली शराब से इतने लोगों की मौत हो गई, सौ लोगों की, तो क्या आपको लगता है कि इस पर रिव्यू होना चाहिए प्रोहिबिशन बिल पे?
देखिए, सरकार इसके लिए पूरी तरह से तत्पर है और माननीय मुख्यमंत्री जी इस पर काफ़ी चिंतित भी हैं और रहते भी हैं सक्रिय। कहीं कोई इस तरह की घटना हो रही है उस पर पूरी उनकी नज़र है।
नहीं, लेकिन पहले तो आप लोग बोलते थे कि होम डिलीवरी है, तो क्या दो दो महीना में आपकी नीति कैसे बदल गई?
नहीं नहीं, हमने कभी ये नहीं कहा कि होम डिलीवरी है। हम लोगों ने कहा कि जो भी हो सरकार को उस पर तत्पर रहनी चाहिए, सरकार को कार्रवाई करनी चाहिए। सरकार तत्पर है पूरी तरह से। सरकार कार्रवाई करने के लिए
आप नहीं मानते हैं कि होम डिलीवरी है यहाँ पे?
मेरे संज्ञान में कोई ऐसी बात नहीं है। यदि ऐसा बात है तो यदि आपके संज्ञान में कोई ऐसी बात है तो सरकार पूरी तरह से तत्पर है और सरकार देखते होंगे कि अनेकों दिन कार्रवाई भी हो रही है।
पहले तो आप लोग कहते थे, पहले तो आप कहते थे कि होम डिलीवरी है।
अब इतना बड़ा मुल्क, इतना बड़ा प्रदेश है और इतने बड़े प्रदेश में इतनी जनसंख्या है तो कहीं छिटफुट बात हो सकती है, लेकिन सरकार पूरी तत्पर है और सरकार की तरफ से पूरी कार्रवाई हो रही है।
ये सौ लोगों सौ लोगों की मौत, सौ लोगों की मौत छिटपुट बात है।
ये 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 जो सौ लोगों की मौत हम नहीं मानते हैं, जो मौत हुई है ये बहुत दुखनीय है, दर्दनायक है और इस दुख के घड़ी में हम लोग भी दुखी हैं, लेकिन सरकार इस पे पूरी तरह से तत्पर है।
क्या आपको लगता है कि क्या आपको लगता है कि शराब माफिया और पुलिस पुलिस के मिली भगत से, जिसको पुलिस को जिम्मेवारी दी गई है, उसके मिली भगत से जहरीली शराब या शराब बेची जा रही है राज्य में और राज्य को नुकसान भी हो रहा है?
जो भी कार्रवाई होगी सरकार करेगी। देखिए, सरकार पूरी तरह से तत्पर है और सरकार के मुखिया Nitish kumar जी भी इस पर काफ़ी नज़र रखे हुए हैं। जहां कहीं भी इस तरह से माफिया हो या पुलिस वाले लोग हो, उनका गठजोड़ है, उनको चलने नहीं देंगे मुख्यमंत्री जी और निश्चित रूप से वो कार्रवाई करेंगे।